माता रानी दोस्तों, Neeta Vikram चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं। कमेंट सेक्शन में जय माता रानी एवं ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखिए। आप सबकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी, कल्याण होगा। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं चातुर्मास के विषय में। जो लोग भी एकादशी का व्रत करते हैं, श्री हरि विष्णु भगवान की वंदना, पूजन इत्यादि करते हैं, उन्हें चातुर्मास का व्रत, विधान, नियम इत्यादि अवश्य पता होने चाहिए, जिससे उन्हें विष्णु भगवान की कृपा अवश्य प्राप्त हो सके। चातुर्मास हिंदी माह के चार महीने होते हैं, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन और कार्तिक। इन चार महीनों में ऐसा कहा जाता है श्री हरि विष्णु भगवान पाताल में जाके राजा बलि के यहाँ निवास करते हैं या सो जाते हैं। इसके कारण कोई भी मांगलिक कार्य नहीं होता, शादी, विवाह, नामकरण संस्कार इस तरह के कोई भी समारोह नहीं मनाए जाते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ साल 2020 में चातुर्मास कब से कब तक रहने वाला है, चातुर्मास के व्रत के क्या नियम होते हैं, चातुर्मास में खाने के क्या नियम होते हैं, चातुर्मास में विशेष उपाय एवं दान इत्यादि करने से किस तरह के फलों की प्राप्ति होती है। और दोस्तों, महा उपाय बताऊंगी जिसे करने से चातुर्मास में श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी की अनंत कृपा आपको प्राप्त होगी और आपके घर में धन धान्य सुख सौभाग्य में निरंतर वृद्धि होती रहेगी। तो दोस्तों, Neeta Vikram चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू में बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको व्रत त्योहारों संबंधी सभी जानकारियाँ निःशुल्क प्राप्त होंगी। आज का वीडियो यदि आपको अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। चातुर्मास के व्रत का विधान सभी का सफल करें, सभी की मनोकामनाएं अवश्य पूरी हो जाएं। सबसे पहले हम जानते हैं चातुर्मास कब से कब तक मनाया जाता है। चातुर्मास दोस्तों पांच तिथियों से प्रारंभ हो सकता है। श्री कृष्ण के अनुसार यह पांच तिथियां हैं। अष्टमी की तिथि, एकादशी की तिथि, द्वादशी की तिथि, पूर्णमासी की तिथि एवं कर्क संक्रांति की तिथि। यह सब दोस्तों आषाढ़ मास के रहते हुए शुरू हो जाती हैं। आषाढ़ मास की अष्टमी की तिथि से लेके तुलसी विवाह या देव उठनी एकादशी तक पहला चातुर्मास का नियम है। दूसरा नियम है देवशयनी एकादशी से लेके तुलसी विवाह या देवउठनी एकादशी तक का। तीसरा नियम है द्वादशी की तिथि से लेके तुलसी विवाह तक। चौथा नियम है पूर्णमासी की तिथि से लेके देवउठनी एकादशी या तुलसी विवाह तक। और पांचवें नियम के अनुसार जब सूर्य कर्क संक्रांति करता है तब से लेके भी तुलसी विवाह तक आप चातुर्मास के नियम मान सकते हैं। ये पांचों ही नियम सही हैं। पर दोस्तों, जो गृहस्थ लोग होते हैं, जो अपने घर गृहस्थी में हैं, वो सबसे ज़्यादा देवशयनी एकादशी से लेके देव उठनी एकादशी और तुलसी विवाह तक के नियम को मानते हैं।
और जो लोग सन्यासी होते हैं, साधु संत होते हैं, वह पूर्णमासी से लेके देव उठनी एकादशी या तुलसी विवाह तक के चातुर्मास के नियम को मानते हैं। मैं आपको यह पांचों तिथियां और इनके शुरू होने की डेट बता देती हूँ। चातुर्मास की समाप्ति का दिन एक ही रहेगा, तुलसी विवाह का दिन। तो दोस्तों, सबसे पहले होगी अष्टमी की तिथि। अष्टमी की तिथि 28 जून 2020 की तारीख को है। इसके बाद एकादशी की तिथि आएगी, यह है 1 जुलाई 2020 की तारीख। द्वादशी की तिथि है 2 जुलाई 2020 की तारीख। पूर्णमासी की तिथि है 5 जुलाई 2020 और कर्क संक्रांति है 16 जुलाई 2020। तो साल 2020 में इन तिथियों से आप चातुर्मास की व्रत विधि प्रारंभ कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया, सूर्य की कर्क राशि में संक्रांति होने पे भगवान शयन करने चले जाते हैं और जब सूर्य तुला राशि में आता है तब भगवान जागते हैं। इसलिए दोस्तों, देवशयनी एकादशी के दिन पे विशेष पूजन करके भगवान को सुलाया जाता है। इस दिन श्री हरि विष्णु की मूर्ति बनाकर उसे पीताम्बरी रंग के कपड़े चढ़ाए जाते हैं और सफ़ेद रंग की शैया बनाकर धूप दीप नैवेद्य सभी चढ़ाकर षोडश उपचार विधि से उनका पूजन करा जाता है और इसके बाद उन्हें सुलाया जाता है। ऐसा करने से वह अत्यंत प्रसन्न होते हैं। और ऐसा करने के साथ ही साथ इस दिन पे आपको बोलना चाहिए, हे ऋषिकेश, मैं आपका लक्ष्मी सहित पूजन करता हूँ या करती हूँ, आप मेरे चतुर्मास के व्रत को पूर्ण करें। तो दोस्तों, जब भी एकादशी होती है, देवशयनी एकादशी, उस दिन पे ही आपको संकल्प लेना होता है। यदि आप भगवान को इस तरह से शयन नहीं करा सकते तो अपने हाथ में थोड़े से तिल, पुष्प और फूल लेकर आप भगवान के सामने संकल्प करें कि इस चातुर्मास में आप किस तरह के नियम का पालन करेंगे और व्रत इत्यादि करेंगे। ऐसा कहा जाता है, जब चातुर्मास प्रारंभ होता है तो विष्णु भगवान की अनुपस्थिति में शिव भगवान सभी तरह के कार्यों को देखते हैं, इसलिए इस समय पे शिव पूजन का भी विशेष महत्व होता है। जो भी मनुष्य हर वर्ष में इस व्रत को करते हैं वह सूर्य के समान आभा वाले हो जाते हैं और सूर्य के विमान में बैठ के स्वर्गलोक को जाते हैं। दोस्तों, इस व्रत को शुरू करने के लिए और कोई भी चीज़ें नहीं देखी जाती हैं। इस व्रत को करने से सभी तरह के पाप छूट जाते हैं। अब दोस्तों, इस बार चौमासे के बीच में एक अधिक मास भी पड़ रहा है, जिसे हम बिना संक्रांति वाला मास बोलते हैं। अधिक मास दोस्तों अश्विन मास के साथ में है, तो इसमें भी आप जो भी पूजा पाठ दान धर्म करते हैं उसका विशेष फल आपको प्राप्त होता है। तथा कार्तिक मास की समाप्ति के साथ 26 नवंबर 2020 को तुलसी विवाह, देवउठनी एकादशी या देव प्रबोधनी एकादशी के साथ ही साथ चातुर्मास की भी समाप्ति हो जाएगी।
अब दोस्तों, मैं आपको इस मास में करे जाने वाले अलग अलग तरह के व्रतों के बारे में बता देती हूँ। दोस्तों, चातुर्मास में लोग अलग अलग तरह के नियम लेते हैं, जिन्हें लेने से उन्हें अलग अलग तरह के फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, नियम बताने के पहले आप चातुर्मास का महत्व अवश्य सुन लीजिए। एक समय की बात है, भगवान श्री हरि विष्णु ने वामन भगवान का अवतार लिया और राजा बलि के यहाँ भिक्षा मांगने पहुँच गए। राजा बलि एक बहुत ही अहंकारी राजा हुआ करते थे। उनके गुरु शुक्राचार्य दैत्यों के भी गुरु थे। जब वामन भगवान वहाँ पे भिक्षा मांग रहे थे, तब शुक्राचार्य ने कई तरह से प्रयत्न करे जिससे कि बलि उन्हें भिक्षा न दे, परंतु वह असफल रहे। राजा बलि ने वामन भगवान को एक छोटा बच्चा जानकर बोला, आप जो चाहें मांग सकते हैं। इस पे वामन भगवान ने तीन पग भूमि मांग ली। एक पग में उन्होंने पूरी धरती को नाप लिया, एक पग में स्वर्ग को नाप लिया और तीसरा पग अब वो कहाँ रखें, ऐसा पूछने पे राजा बलि ने अपना सर उनके सामने झुका दिया और वामन भगवान ने उनके सर के ऊपर अपना पैर रखा। तब से ही राजा बलि वामन भगवान के साथ रहते हैं और इस तरह से उन्होंने अपने आप को भगवान को समर्पित कर दिया और बोला कि अब आप हमेशा मेरे पास रहें। और इस तरह से भगवान अपने भक्तों की बात कभी ठुकराते नहीं हैं, तो वह बलि के पास ही पाताल रूप में रहने लगे। इस पे माँ लक्ष्मी अत्यंत चिंतित हो गई और उन्होंने राजा बलि को अपना भाई बनाया और श्री हरि विष्णु भगवान को राजा बलि को दिए हुए वचन से मुक्त करा के दोबारा बैकुंठ में लेके आई। परंतु हर वर्ष श्री हरि विष्णु भगवान अपने वचन का मान रखने के लिए पाताल लोक में वास करते हैं या यूँ कहें दोस्तों क्षीर सागर में जाके वास करते हैं और चार महीनों का चातुर्मास प्रारंभ हो जाता है। अब दोस्तों एक और कहानी आती है। इस कहानी के अनुसार एक समय की बात है, देवी योगनिद्रा ने बहुत ही कठिन तप करा, जिसके परिणाम स्वरूप श्री हरि विष्णु उन पर प्रसन्न हो गए और बोला, देवी आप जो चाहें मांग लें। देवी योग निद्रा ने उन्हें बोला, भगवान मैं आपके शरीर में वास करना चाहती हूँ, जिस तरह सभी देवी देवता वास करते हैं। श्री हरि विष्णु भगवान सोच में पड़ गए। उन्होंने हाथों में शंख, चक्र, गदा कई चीज़ें धारण करी हुई थी। उनकी नाभि में कमल का वास था। तब उन्हें ध्यान आया कि उनकी आँखों में किसी भी चीज़ का वास नहीं है और उन्होंने देवी योग निद्रा को अपनी नाखों आँखों में वास करने के लिए कह दिया। इसलिए दोस्तों हर वर्ष देवी योग निद्रा चार मास के लिए श्री हरि विष्णु भगवान की आँखों में वास करती हैं और उन्हें शयन करना पड़ता है। इसी के कारण हम सब यह चातुर्मास का व्रत विधान करते हैं। इन चार महीनों में श्री हरि विष्णु भगवान के नामों का जाप करना, विष्णु सहस्त्र नाम का जाप करना, विष्णु भगवान के नामों का जाप करना अत्यंत पुण्यदायी फल को प्रदान करता है।
अब दोस्तों मैं आपको बता रही हूँ अलग अलग तरह के व्रत होते हैं जिसके अनुसार खाने पीने के भी कई नियम होते हैं। जैसे कि कांसे के बर्तन में खाना नहीं खाया जाता, उड़द की दाल नहीं खाई जाती। ख़ासतौर पर दोस्तों सावन के महीने में साग भाजी इत्यादि का त्याग करा जाता है, जैसे कि पालक का साग हो गया। भाद्रपद के महीने में दही का त्याग करा जाता है। और दोस्तों अश्विन के माह में दूध और कार्तिक में प्याज लहसुन नहीं खाया जाता। इसके अलावा भी दोस्तों अलग अलग तरह के व्रत लिए जाते हैं जिससे कि विष्णु भगवान शीघ्र प्रसन्न हो जाएं, जिसमें से कुछ व्रत मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना, भूमि पे या ज़मीन पे सोना, सुबह के समय सूर्य को अर्घ देना, नियमित रूप से देवी देवताओं का पूजन करना, एक समय भोजन करके श्री हरि विष्णु भगवान के मंत्रों की उपासना करना। इसके अलावा लोग यथाशक्ति चंद्रायण या अलग अलग तरह के व्रत उपवास करके भी विष्णु भगवान की प्रसन्नता के लिए प्रयत्नरत रहते हैं। दोस्तों भगवान अपने भक्तों पे शीघ्र कृपा बना के रखते हैं यदि वह उनकी इस पूरे संसार का ध्यान रखें तो। इसलिए आपको भी इन चार महीनों में ही नहीं, हमेशा ही श्री हरि विष्णु भगवान का ध्यान करते हुए अपने कार्यों को करना चाहिए और जप तप अवश्य करने चाहिए। परंतु दोस्तों जैसे कि इन चार महीनों का विशेष विधान होता है, जैसा हमारे सभी साधु ऋषि मुनि इत्यादि भी इन चार महीनों में वेद ग्रंथों का अध्ययन करते हैं और समाज में जागरूकता फैलाते हैं, आपको भी इन चार महीनों में किसी न किसी वेद पुराण को ज़रूर पढ़ना चाहिए। यदि अभी तक आपने रामायण नहीं पढ़ा है, गीता नहीं पढ़ी है, महाभारत नहीं पढ़ी है, तो कोई भी वेद पुराण अवश्य पढ़िए। आप चाहे तो शिव पुराण इत्यादि का भी पाठ कर सकते हैं। इसके अलावा आप विष्णु सहस्त्र नाम का नियमित पाठ कर सकते हैं या श्री हरि विष्णु भगवान के मंत्रों का जाप करके भी अपने व्रत को सिद्ध कर सकते हैं। इससे भी आपको कई गुना फल की प्राप्ति होगी और विष्णु भगवान आप पे अत्यंत प्रसन्न होंगे। अब दोस्तों मैं आपको श्री भगवान के, श्री कृष्ण भगवान के कहे अनुसार अलग अलग तरह के दान सुना रही हूँ और इनसे किस तरह के फलों की प्राप्ति हो रही है ये भी बता रही हूँ। उसके पहले आपको दोस्तों एक अचूक उपाय बताना है, जिसके अनुसार यदि ये उपाय आप इन पूरे चार महीनों में करते हैं तो आपकी जो भी शारीरिक समस्या है वो ज़रूर दूर हो जाएगी। इन चार महीने में दोस्तों सुबह के समय जल्दी उठने का, ब्रह्म मुहूर्त में उठने का विशेष फल आपको प्राप्त होता है। यदि आप सुबह सूर्य उदय से पहले इन चार महीनों में उठ जाते हैं तो आपके जिन भी लोगों के कार्य नहीं बन रहे हैं वो अवश्य बनने लगेंगे। आपको उठना है और उठने के बाद अपने नित्य कार्य से निवृत्त होके जैसे ही सूर्य उदय होगा उस उगते हुए सूर्य को, बाल सूर्य को आपको एक लोटे से जल देना है। एक लोटे में थोड़े से अक्षत, लाल रंग का पुष्प, लाल रंग का चंदन डाल के ओम खगोलकाय स्वाहा। ऐसा कहते हुए आपको सूर्य की उपासना करनी है। जीवन में यदि आपके कोई भी मनोकामना है वो अवश्य पूरी हो जाएगी। और साथ ही साथ आपको प्राणायाम भी करना है, अनुलोम विलोम अवश्य करिएगा। दोस्तों, अब मैं आपको आगे का विधान बता देती हूँ। इसके अनुसार जो मनुष्य प्रतिदिन मंदिर की स्वच्छता से सफाई करता है और मंदिर में सेवाएं देता है वह उत्तम कुल में अधिकारी होते हैं। जो मनुष्य चतुर्मास में भगवान को पंचामृत से स्नान कराते हैं वह वैभवशाली होकर सुख को भोगते हैं। जो मनुष्य ब्राह्मण को भूमि, स्वर्ण आदि दान करते हैं वह विष्णु भगवान की सोने की प्रतिमा बनाकर धूप, दीप, नैवेद्य और पुष्प आदि से भगवान का पूजन करते हैं। वह अंत में स्वर्गलोक में जाके अक्षय सुखों को भोगते हैं। जो चातुर्मास में तुलसी की मंजरी युक्त पत्तियां भगवान को अर्पित करके उनका पूजन करते हैं, यानी तुलसी के ऊपर के बीज के साथ तुलसी तोड़कर इसे भगवान को रोज़ अर्पित करते हैं, या सोने की बनी हुई तुलसी ब्राह्मण को दान करते हैं। दोस्तों, इनमें से कोई भी एक चीज़ आप कर सकते हैं। सभी के घर में तुलसी का पौधा होता है, तो मैं तो यही बोलूँगी आप तुलसी की मंजरी युक्त पत्तियाँ प्रतिदिन श्री हरि विष्णु को भोग में अर्पित करें। इससे सोने के विमान में बैठ के परम गति की प्राप्ति होती है। मनुष्य भगवान को दीप धूप से पूजन करते हैं, इससे अनंत धन की प्राप्ति होती है। इसलिए इस चौमासे में प्रतिदिन संध्या करना मत भूलिए। सुबह और शाम के समय भगवान के मंदिर में दीपक अवश्य प्रज्वलित करिए। इससे आपके जीवन में धन संपत्ति बढ़ती है। चार महीने में पीपल का पूजन करना परम पुण्यदायी होता है। शाम के समय देवताओं को दीपदान करा जाता है, वह विष्णु लोक को जाते हैं। जो मनुष्य विष्णु भगवान का हवन करते हैं, इन चार महीनों में भगवान का चरणामृत प्रतिदिन लेते हैं, वे सभी तरह के संसार के कष्टों से मुक्त हो जाते हैं। और दोस्तों, गायत्री मंत्र का जाप करना भी महाफलदायी बताया गया है। प्रतिदिन 108 बार गायत्री मंत्र का जाप करने से वेद माता गायत्री अत्यंत प्रसन्न होती हैं और ऐसा करने वाला मनुष्य कभी भी पापों में लिप्त नहीं होता। इस चार महीनों में पुराण धर्मशास्त्र को पढ़ते हैं, सुनते हैं, वस्त्र स्वर्ण इत्यादि का यदि आप दान ब्राह्मण को करते हैं तो आप दानी, धनी, ज्ञानी और कीर्तिवान बनते हैं। जो मनुष्य विष्णु और शिव भगवान का स्मरण करते हैं अथवा उनकी मूर्तियों का दान करते हैं, वह पाप रहित होकर धनवान गुणवान हो जाते हैं। अब दोस्तों, भगवान सूर्य को अर्घ देने के लिए भी यह महीना सर्वोत्तम बताया गया है।
एवं व्रत की समाप्ति पे सूर्य के निमित्त दान करना, जैसे कि स्वर्ण का दान, लाल रंग के वस्त्रों का दान, गाय का दान करने से आपकी आयु में वृद्धि होती है, आप स्वस्थ होते हैं, कीर्ति, धन और बल को पाते हैं। चार महीनों में मनुष्य को गायत्री मंत्र द्वारा तिल से हवन करने पे दोस्तों काले रंग के तिलों से हवन करा जाता है एवं समाप्ति में तिल का दान करने से भी आपको अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है और अच्छी संस्कारी संतान की प्राप्ति भी होती है। जो मनुष्य चार महीनों में चौमासे में अन्न से हवन करते हैं और व्रत की समाप्ति पर घी, वस्त्र, घड़े इत्यादि का दान करते हैं, उनके जीवन में ऐश्वर्य की वृद्धि होती है। जो पीपल का पूजन करते हैं और अंत में स्वर्ण सहित वस्त्रों का दान करते हैं, उनके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य तुलसी जी को धारण करते हैं और अंत में भगवान विष्णु के निमित्त ब्राह्मणों को दान देते हैं, वह विष्णु लोक में जाते हैं। जो मनुष्य चार महीनों में भगवान के शयन के उपरांत उनके मस्तक पर प्रतिदिन दूर्वा चढ़ाते हैं। दोस्तों, जैसे यदि आपके घर में पीतल के या फिर जिस भी धातु के भगवान की श्री हरि विष्णु की मूर्ति है, उसे यदि आप शयन कराते हैं सफ़ेद रंग के बिस्तर पे पीताम्बर उड़ा के इन चार महीनों में, और प्रतिदिन सोते हुए श्री हरि विष्णु भगवान के मस्तक पे यदि आप दूर्वा अर्पित करते हैं तो इससे आपको बहुत ही अच्छी संतान की प्राप्ति होती है और आपके कई तरह के पाप छूट जाते हैं। यह संतान बहुत लंबी आयु वाली होती है, उसके गुण भी अच्छे होते हैं। जो भगवान विष्णु और शिव के मंदिरों में जाके जागरण करते हैं, शिव का गान भजन कीर्तन करते हैं, उन सभी को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। चौमासे में या चातुर्मास में उत्तम ध्वनि वाले घंटे का दान करने से और प्रार्थना करने से, हे जगतपति, हे भगवान, आप पापों का नाप नाश करने वाले हैं, आप मेरे न करने योग्य कार्य को जो मुझसे पाप उत्पन्न हुए हैं उन्हें नष्ट कीजिए। जो मनुष्य चार मासों में व्रत रख के और समाप्ति में गाय का या एक ही कपिला गाय का वस्त्र सहित दान देता है, नित्य ब्राह्मणों को भोजन कराता है, उन्हें नमस्कार करता है, उनका वंदन करता है, समस्त पापों से छूट जाता है, वह दीर्घायु और लक्ष्मी का स्वामी होके इसमें धरती पे स्वर्ग को भोगता है। शिवजी की प्रसन्नता के लिए चांदी का अथवा तांबे का दान करा जाता है, उनको श्रद्धा से पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, यदि आप शिवजी को इस चातुर्मास में प्रसन्न करना चाहते हैं तो चांदी या तांबे का चांदी या तांबे का दान अवश्य करिएगा, इससे आपको अच्छी संतान की प्राप्ति होगी। जो मनुष्य चौमासे में ब्राह्मणों की पूजा करते हैं, अन्न वस्त्र देते हैं, समाप्ति पे शैया का दान करते हैं, उन्हें अक्षय सुखों की प्राप्ति होती है। जो वर्षा ऋतु में गोपी चंदन का दान करते हैं।
इस लोक में सुख को भोग कर परलोक में मोक्ष को प्राप्त करते हैं। चातुर्मास में भगवान के शयन करने पे शक्कर का दान देने से, व्रत की समाप्ति पे इस प्रकार उद्यापन करने से, चार फल या आठ फल वाले आप इन सभी फलों को एक तांबे के बर्तन में रखें और शक्कर भर के फल के साथ कुछ दक्षिणा भी रख के किसी पंडित को यदि आप दे देते हैं तो इससे आपके पाप नष्ट हो जाते हैं। आपको एक उत्तम संतान की भी प्राप्ति होती है, आपकी संतान के गुण अच्छे हो जाते हैं। ऐसा कहने के साथ ही साथ श्री कृष्ण भगवान कहते हैं, यह व्रत हर तरह के मनोरथ की प्राप्ति कराता है, स्त्रियों के लिए परम कल्याणकारी है और गंधर्व इत्यादि को भी सुख देने वाला है। जो मनुष्य इस चतुर्मास में फल, मूल, शाक आदि का दान करते हैं, वह सुखी और राजयोगी होते हैं। जो मनुष्य इस व्रत में प्रतिदिन सौंठ, मिर्ची, पीपल, वस्त्र और दक्षिणा के सहित दान देते हैं, व्रत के अंत में सोने की सौंठ, मिर्ची आदि का दान देते हैं, वह सौ वर्ष तक जीवित रह के स्वर्ग को प्राप्त करते हैं। जो मनुष्य ब्राह्मण को मोती दान करते हैं वे कीर्ति को प्राप्त करते हैं। जो मनुष्य इस व्रत में तांबुल अर्थात पानिक पान का दान करते हैं और तंबाकू खाना छोड़ देते हैं, अंत में लाल वस्त्र को देते हैं, वह सौंदर्यशाली, निरोगी, बुद्धिमान, भाग्यवान और सुंदर वाणी बोलने वाले हो जाते हैं। तांबुल के दान से देवता प्रसन्न होकर अनंत धन की प्राप्ति कराते हैं। जो मनुष्य व्रत में लक्ष्मी जी, पार्वती जी को प्रसन्न करने के लिए हल्दी का दान देते हैं एवं अंत में चांदी से बनी हुई हल्दी का दान देते हैं, वह स्त्रियाँ पति के साथ अपने घर में सुख सौभाग्य को भोगती हैं, अनंत धन और सुपात्र संतान की प्राप्ति करती हैं। वे दो लोक में भी पूजित होती हैं। जो शिव पार्वती की प्रसन्नता के लिए ब्राह्मण स्त्री पुरुष का पूजन कर उन्हें दक्षिणा, वस्त्र और स्वर्ण आदि का दान करते हैं, वह शिव की स्वर्ण की प्रतिमा बना के उसका दान करते हैं, गाय बैल इत्यादि का दान करते हैं, मीठा भोजन करके भूखों को प्रसन्न करते हैं, उनकी संपत्ति और कीर्ति बढ़ती है। वह इस लोक में सुख भोग कर अंत में मोक्ष को प्राप्त करते हैं। जो मनुष्य फल का दान करता है, वह व्रत के अंत में स्वर्ण का दान करता है, उसके सभी मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं और अच्छी संतान की प्राप्ति होती है। फल दान देने से नंदनवन का फल प्राप्त होता है। जो मनुष्य इस व्रत में पुष्प का दान करते हैं वे इस लोक के सुख को भोग कर परलोक में गंधर्व के व्रत को प्राप्त करते हैं। जो वामन भगवान की प्रसन्नता के लिए प्रतिदिन ब्राह्मणों को दही युक्त चावल खिलाते हैं या भात खिलाते हैं, वे अंत में भूमि और स्वर्ण को दान में दे देते हैं, उन्हें धन धान्य एवं अंत में विष्णु लोक की प्राप्ति अवश्य होती है। जो वस्त्र आभूषण सहित गाय का या गाय के बछड़े का दान करते हैं, वे ज्ञान को प्राप्त करके ब्रह्मलोक को जाते हैं और पितरों के साथ सुख भोगते हैं।
जो मनुष्य चातुर्मास में प्रजापत्य व्रत को करते हैं और उसकी समाप्ति पर गाय का दान देते हैं, ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, वे समस्त पापों से मुक्त होकर ब्रह्मलोक को जाते हैं। जो वस्त्रों व बैलों सहित हल्का दान करते हैं, शाक मूल और फलों का आहार करते हैं, वे भी विष्णुलोक को जाते हैं। जो मनुष्य केले के पत्ते एवं पलाश के पत्तों में भोजन करते हैं एवं कांसे के पात्र और वस्त्र का दान करते हैं, तेल नहीं खाते हैं, उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य पयोव्रत को करते हैं यानी केवल दूध पीते हैं एवं अंत में दूध देने वाली गाय का दान करते हैं, वे भी विष्णुलोक को जाते हैं। चातुर्मास के व्रत के प्रभाव से ब्रह्मघाती, सुरापान यानी शराब पीने वाले, बालघाती, असत्य भाषण करने वाले, स्त्रीघाती यानी स्त्रियों को धोखा देने वाले, के व्रत में विघ्न डालने वाला, जिसके साथ जाना नहीं चाहिए उनके साथ गमन करने वाला, विधवा गमन करने वाला, ब्राह्मणी तथा चांडालनी के साथ भोग करने वाला, इस सब के पाप नष्ट हो जाते हैं और अंत में यह निर्वाण पद को प्राप्त होते हैं।
वह किसी के
चातुर्मास के व्रत से अंत में चौंसठ पल कांसे का पात्र दान करने, वस्त्र आभूषण गाय का दान करने एवं बछड़ा दान करना जाता है। जो मनुष्य भूमि को गोबर से लीपकर भगवान का स्मरण करके पूजन करता है, उसे आरोग्यता एवं पुत्र की प्राप्ति होती है। वे धर्मात्मा राजा होते हैं, उनको किसी शत्रु का भय नहीं होता और अंत में स्वर्गलोक को जाते हैं। जो मनुष्य बिना मांगे हुए आभूषणों से युक्त चंदन सहित बैल का दान करते हैं, उन्हें षट्रसयुक्त भोजन कराते हैं और विष्णु लोक को प्राप्त करते हैं। चातुर्मास के व्रत में नित्य प्रति जागरण करते हैं और अंत में ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, उन्हें शिव परम धाम की प्राप्ति होती है। जो एक समय भोजन करते हैं और अंत में भूखों को भोजन कराते हैं, भक्तिपूर्वक भगवान का पूजन करते हैं, भगवान के शयन करने पे भूमि पे सोते हैं, अंत में शैया का दान करते हैं, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हैं यानी मैथुन नहीं करते हैं, वे यशस्वी लक्ष्मीवान होकर स्वर्ग को जाते हैं। जो इस व्रत में सपरिवार चावल जौ का भोजन करते हैं, जो तेल नहीं खाते हैं, अंत में कांसे और मिट्टी के पात्र में तेल भरकर तेल का दान करते हैं, जो सब्जियां नहीं खाते हैं और अंत में चांदी का दान करते हैं, उन्हें दस प्रकार के शाकों का दान भी करा जाता है, वह सब शिवलोक को जाकर कीर्ति को प्राप्त करते हैं। जो मनुष्य गेहूं का त्याग करता है वह व्रत के अंत में सोने के गेहूं बनाकर उनका दान करता है। जो व्रत में इंद्रियों का दमन करते हैं उन्हें अश्वमेध यज्ञ की फल की प्राप्ति होती है। जो मनुष्य श्रावण में शाक नहीं खाते, भादों में दही नहीं खाते, अश्विन में दूध और कार्तिक में दालों का त्याग करते हैं, वे निरोगी और स्वस्थ हो जाते हैं। जो स्नान करके भगवान का पूजन करते हैं स्वर्ग को जाते हैं। जो मीठा, खट्टा, कड़वा पदार्थ का त्याग कर देते हैं वे समस्त दुर्गुणों से मुक्त हो जाते हैं। जो पुष्प आदि का त्याग करते हैं वह स्वर्ग को जाते हैं। जो चंद्रायण व्रत करते हैं, एवं दूध पर ही निर्वाह करते हैं, वे ब्रह्मलोक को प्राप्त करते हैं। उनका वंश प्रलय काल तक चलता रहता है। जिस दिन भगवान उठते हैं उस दिन ब्राह्मणों को वस्त्र दान करने, भोजन कराने से और सभी तरह के वेद पाठी धार्मिक ब्राह्मणों को दान देने से, कुपात्र ब्राह्मण को दान देने से दोस्तों पाप लगता है और नर्क की प्राप्ति होती है। इसलिए हमेशा सुपात्र ब्राह्मण को ही दान दें और इन चार महीनों में यथाशक्ति श्री हरि विष्णु भगवान के नाम का जाप करें, पूजन करें। यदि आप एक बार भोजन लेते हैं तो उसमें आप दूध फलहार भी ले सकते हैं। इस तरह से अच्छी कामना के साथ, अच्छी भावना के साथ श्री हरि विष्णु भगवान का जयकारा लगाते हुए चातुर्मास के इस महात्मा को अब आपने सुना है, तो जैसी भी आपकी शक्ति हो उसके अनुसार आप दान करिए, अच्छे कर्म करिए। इन चार महीने में निंदा, भलाई, बुराई सबसे दूर रह के विष्णु भगवान का चिंतन, पूजन अर्चन करते हुए दान पुण्य करने से आपके जीवन में भी शुद्धि आएगी, आपके काम बनेंगे और श्री हरि विष्णु भगवान की कृपा आपको अवश्य प्राप्त होगी। तो दोस्तों आज का यह वीडियो चातुर्मास के विषय में यदि आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर लीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ अवश्य शेयर करिए। चातुर्मास में श्री हरि विष्णु भगवान, शिव भगवान की आपको परम कृपा अवश्य प्राप्त होगी, ऐसा मेरा मानना है। आप सभी का दिन शुभ हो और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो इसे ज़रूर और भी लोगों के साथ शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। जय माता रानी दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए।